AECC पढ़ रहे हैं हम, Ability Enhancement Compulsory Course, और सब्जेक्ट हमारा Communication है, जिसका फर्स्ट यूनिट हम कवर कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपनी सेकंड यूनिट, और जिन बच्चों ने फर्स्ट यूनिट नहीं देखा है वो फर्स्ट यूनिट मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और जो हमारी Unit -2 है वो स्टार्ट होती है हमारे इस टॉपिक से, Level Of Communication से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज अपना टॉपिक। देखिए, Level Of Communication क्या है। Level Of Communication को समझने के लिए हमें ये समझना होगा इसकी हमें आवश्यकता क्यों पड़ती है। जिस समाज के अंदर हम रहते हैं उस समाज में हमें रिलेशंस बनाने के लिए, अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए एक हेल्दी Communication की ज़रूरत होती है। और जिस समाज के अंदर हम रहते हैं, जिस समाज के अंदर हम रहते हैं वहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल और अन्य जीव रहते हैं, ठीक है। उन सभी के साथ हमें कम्युनिकेट करना होता है, अंडरस्टैंडिंग बनानी होती है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ लेवल का हम यूज़ करते हैं, अलग-अलग स्तर का हम यूज़ करते हैं अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए, और सामने वाले के हिसाब से हमें बात करनी होती है। तो आज हम इस वीडियो में यही जानने वाले हैं। देखिए, Level Of Communication, जो हमारे डिफरेंट Level Of Communication वो पांच प्रकार के होते हैं, पांच भागों में उनको बांटा गया है। पहला होता है EXTRAPERSONAL COMMUNICATION, दूसरा इंट्रापर्सनल, तीसरा इंटरपर्सनल, चौथा ऑर्गेनाइजेशनल और पांचवा MASS COMMUNICATION. ये पांच लेवल है जिनके ऊपर हमारा Communication टिका हुआ है, जो डिफरेंट टाइप ऑफ लेवल है जिनको हम यूज़ करते हैं अपने Communication में। तो इन सभी को डिटेल से समझते हैं। EXTRAPERSONAL COMMUNICATION क्या होता है? देखिए, जब हम नॉन ह्यूमन बीइंग के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो वह EXTRAPERSONAL COMMUNICATION कहलाता है। नॉन ह्यूमन बीइंग से हमारा मतलब उन जीवों से है जो मनुष्य नहीं है, अर्थात अन्य जीव है। फॉर एग्जाम्पल, हमने घर में कुत्ता पाला हुआ होता है, हमारे पेट एनिमल्स होते हैं, कुत्ता पाला हुआ है, बिल्ली पाली हुई है, तो उनकी बेसिक नीड्स को समझने के लिए, उनकी ज़रूरतों को समझने के लिए, उनके विचारों को समझने के लिए, या उन्हें क्या चाहिए, ये सब कुछ समझने के लिए हम उनके साथ कम्युनिकेट करते हैं, वो हमारे साथ कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। तो वो जो प्रोसेस होता है वो कहलाता है हमारा EXTRAPERSONAL COMMUNICATION. हिंदी में यहाँ पर मैंने उन बच्चों के लिए लिखा है ताकि हिंदी मीडियम के बच्चों का कंसेप्ट भी क्लियर हो सके। इसके अंतर्गत मनुष्य अन्य जीवों के साथ संप्रेषण करते हैं, जैसे पालतू जानवर, कुत्ता, बिल्ली, गाय इत्यादि, जिसे हम कहते हैं EXTRAPERSONAL COMMUNICATION. इसके बाद बात करते हैं हम INTRAPERSONAL COMMUNICATION की। INTRAPERSONAL COMMUNICATION होता है बच्चों जब हम अपने आप से बात कर रहे होते हैं, when we are communicate our selves, ठीक है, जो कि हम प्राय करते हैं, बहुत बार करते हैं। और मेरे हिसाब से तो यह मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में प्रतिदिन प्रतिदिन अपने आप से एक बार अवश्य बात करनी चाहिए, अपने आप को मूल्यांकित करने के लिए, अपने आप को इवेल्युएट करने के लिए। तो जब हम अपने आप से बात कर रहे होते हैं, अपने आप को इवेल्युएट कर रहे होते हैं, तो उस समय हम किस प्रोसेस से गुजर रहे होते हैं? INTRAPERSONAL COMMUNICATION से, ठीक है। तो इसे कहते हैं हम INTRAPERSONAL COMMUNICATION. जब हम अपने आप से बात करते हैं तो हम INTRAPERSONAL COMMUNICATION कर रहे होते हैं।
इसके बाद बात करते हैं INTRAPERSONAL COMMUNICATION. देखिए, INTRAPERSONAL COMMUNICATION जो हमारा होता है वो यूजुअली हम डेली जो कम्युनिकेट करते हैं लोगों के साथ, वही हमारा INTRAPERSONAL COMMUNICATION होता है। लोगों के साथ अपने विचार, भावनाओं को, सूचनाओं को प्रतिदिन जो हम शेयर करते हैं, बातें करते हैं, वो INTRAPERSONAL COMMUNICATION कहलाता है, जो यूजुअली हम डेली करते हैं अपनी डेली रूटीन की लाइफ में। इसके बाद बात करते हैं हम ORGANIZATIONAL COMMUNICATION की। ORGANIZATIONAL COMMUNICATION हमारा होता है किसी संगठन के अंदर चलने वाला संप्रेषण। अब संगठन से बात करें तो यहाँ पर संगठन से मतलब उस चीज़ उस चीज़ से है, जैसे मान लो कोई कंपनी है, कोई फर्म है, कोई फैक्ट्री है, वहाँ हम कार्य करते हैं, काम करते हैं, तो उसके अंदर और उसके बाहर चलने वाला जो Communication होता है उसे हम कहते हैं ORGANIZATIONAL COMMUNICATION. यह तीन प्रकार का हो सकता है, आंतरिक हो सकता है, बाह्य हो सकता है और व्यक्तिगत हो सकता है। इंटरनल, एक्सटर्नल और पर्सनल। इंटरनल से हमारा मतलब है जो उस फर्म के अंदर काम करने वाले व्यक्ति हैं उनके साथ इंटरेक्ट होना, एक्सटर्नल जो फर्म के आसपास लोग हैं उनके साथ इंटरेक्ट होना, और पर्सनल जो व्यक्तिगत अपनी पर्सनल बातों को शेयर करते हैं। ठीक है, ये हमारा ORGANIZATIONAL COMMUNICATION के अंदर आता है। इसके बाद बात करते हैं MASS COMMUNICATION की, जो सबसे बड़ा रोल निभाता है Communication के फील्ड में, Communication के क्षेत्र में। ठीक है, MASS COMMUNICATION हम जब करते हैं when we are interact with a large audience. ठीक है, जब हम किसी अधिक संख्या बल के साथ इंटरेक्ट हो रहे होते हैं, जब हम किसी पब्लिक को डील कर रहे होते हैं तो हम MASS COMMUNICATION कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मान लो हम किसी जनता को संबोधित कर रहे हैं या किसी भीड़ को अपने विचार समझा रहे हैं या किसी को लेक्चर देना है, तो ये सभी MASS COMMUNICATION के अंदर आता है। अब जो MASS COMMUNICATION के माध्यम हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, अलग-अलग तरीके से अपने विचारों को हम लोगों तक पहुंचा सकते हैं, जैसे न्यूज़पेपर के माध्यम से, मैगज़ीन के माध्यम से, बुक्स के माध्यम से, ऑडियो विजुअल एड्स के माध्यम से, ठीक है, टीवी के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से। और आज की जनरेशन का जो सबसे बड़ा मीडियम है, माध्यम है, वो है इंटरनेट। देखिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, ये एक बहुत बड़ा रोल निभाते हैं आज अपने विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाने में। तो इंटरनेट का सबसे बड़ा रोल है। तो ये सब चीज़ें जो कम्युनिकेट हम करते हैं ये आती है MASS COMMUNICATION के अंदर। और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, जो सिनेमाज़ के अंदर हम, जो थिएटर के अंदर हम चीज़ें देखते हैं वो भी MASS COMMUNICATION के अंदर आती है, वो MASS COMMUNICATION का ही एक पार्ट होता है। ठीक है, हिंदी मैंने इसलिए लिखी है ताकि हिंदी के मीडियम के बच्चों को तकलीफ़ ना हो, उनका भी कंसेप्ट क्लियर हो। हम पब्लिक, जनता या लोगों को संबोधित करते हैं समाचार पत्र, पुस्तक, टीवी, रेडियो, सोशल मीडिया के द्वारा, तो यह MASS COMMUNICATION कहलाता है। इस वीडियो में बात करेंगे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please like, share and subscribe this video.